नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel पे। दोस्तों आज की ये वीडियो उन छात्रों के लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के छात्र हैं जिनका सब्जेक्ट हिंदी है। यानी कि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीए हिंदी मॉडल क्वेश्चन के बारे में। जो भी छात्र बीए के हैं और जिनका सब्जेक्ट हिंदी है उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो को पूरा देखेंगे क्योंकि इस वीडियो में मैंने वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड किए हैं जो टॉप लेवल के और इम्पॉर्टेंट लेवल के हैं। आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं सारे क्वेश्चन, तो आप ध्यान समझेंगे कि क्यों सेशन दो हज़ार और इक्कीस और बाईस में जिन भी छात्रों के परीक्षाएं हैं उनको तो ज़रूर से ज़रूर ध्यान देना है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। कौन-कौन से क्वेश्चन हैं एक एक करके हम पढ़ेंगे और उसका आंसर भी करेंगे। तो ये वीडियो में जो क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं वो ऑब्जेक्टिव बेस पे हैं, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होने वाले हैं। पहला क्वेश्चन होगा, उसके चार ऑप्शन होंगे, जो राइट होगा उसे आप लोगों को क्लिक करना होगा। बहुत सारे यूनिवर्सिटी में बहुत सारे रूल्स हैं, लेकिन अभी तक जहां तक मैंने देखा है कि कुछ यूनिवर्सिटियों में फर्स्ट ईयर में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और कहीं-कहीं पर, अ, फर्स्ट ईयर वालों में फर्स्ट पेपर, अ, ऑब्जेक्टिव हो रहा है, लेकिन सेकेंड वाला सब्जेक्टिव हो रहा है, लेकिन और कोई कोई यूनिवर्सिटी में पहला पेपर सब्जेक्टिव हो रहा है, सेकेंड ऑब्जेक्टिव हो रहा है। तो इसी तरह मल्टीपल, अ, वे हैं जो यूनिवर्सिटी अपने अपने अकॉर्डिंग एग्जाम कराते हैं छात्रों की। तो हालांकि छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है जहां पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बिना देर के वीडियो में आगे बढ़ेंगे और सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के हम तैयारी इस चैनल के माध्यम से कराते हैं। आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर ज्वाइन हो जाइए। डेली क्लासेस चलती हैं, आप लोग ज्वाइन होइए तो आपको डेली अपडेट मिलेगी और डेली क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे, जिससे आप लोग को काफ़ी मदद मिलेगी एग्जाम में। पहला क्वेश्चन है, आप सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज की इस वीडियो में आप सभी को मालूम है कि राम कुमार वर्मा जी से संबंधित पाँच से छः नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो लगभग इन्हीं से संबंधित क्वेश्चन के बारे में हम बात करेंगे। तो ध्यान समझेंगे तो पाँच छः नंबर आपके क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो से। पहला क्वेश्चन है कि डॉक्टर राम कुमार वर्मा के बचपन का क्या नाम था? ऑप्शन मिल जाएगा नमन, कुमार, सूरज, विनोद। जिन छात्रों का राइट आंसर मालूम होगा, यानी कि सही आंसर मालूम होगा क्वेश्चन का, वो बेशक कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, जिससे उन लोगों को आइडिया और थोड़ा बहुत अनुभव होगा। तो ज़रूर कमेंट किया करें। तो ऑप्शन आपको मिल गए हैं। इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी के जो बचपन का नाम था वो था कुमार, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, याद रखिएगा, डॉक्टर राम कुमार वर्मा के बचपन का नाम कुमार था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी कि दो नंबर क्वेश्चन को हम बढ़ेंगे। लिखा है कि डॉक्टर राम कुमार वर्मा के पिता का क्या नाम था? सुंदर वर्मा, जगदेव वर्मा, विनय वर्मा, श्री लक्ष्मी प्रसाद वर्मा। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि श्री डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी के जो पिता का जी जो थे उनका नाम था डॉक्टर श्री, ठीक है, सॉरी श्री लक्ष्मी प्रसाद। डॉक्टर इन्हीं का है लेकिन डॉक्टर ये नहीं थे, या फिर थे भी, लेकिन जो आंसर आया है वो लक्ष्मी प्रसाद वर्मा होगा। डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी के जो पिता हैं उनका नाम है श्री लक्ष्मी प्रसाद वर्मा जी। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ भी सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बापू एकांकी किसकी कृति है? जैनेन्द्र जी की, उदय शंकर की, राम कुमार की, शिवपूजन की। तो जो बापू एकांकी है वो श्री राम कुमार वर्मा जी की है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ध्यान में ये रखिएगा कि कहीं कहीं पर राम कुमार पूछ लिया जाएगा, कहीं कहीं पर डॉक्टर राम कुमार पूछ लिया जाएगा और कहीं कहीं पर डॉक्टर राम कुमार वर्मा पूछ लिया जाएगा। तो ये एक ही हैं, कंफ्यूज जरा सा भी मत होइएगा, ये ध्यान में जरूर रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि चारुमित्रा का, ठीक है, चारुमित्रा का प्रकाशन कब हुआ? ऑप्शन मिल गए हैं आप लोगों को अट्ठारह सौ अट्ठानबे और नेक्स्ट ऑप्शन है, नेक्स्ट ऑप्शन कौन सा है? 1950, 1943। और इन क्वेश्चन का जो राइट आंसर इस क्वेश्चन का, वो जो राइट आंसर आप सभी को बताना है जिन छात्रों को मालूम है, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो चारुमित्रा है, ठीक है, उसका जो प्रकाशन है सन 1943 में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा डी नंबर। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। लिखा है कि राम कुमार वर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन आपको मिल ही गए हैं, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में, गुजरात में। तो राम कुमार जो वर्मा जी हैं उनका जन्म हुआ था वो मध्य प्रदेश में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे इनमें से वो होगा मध्य प्रदेश। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। किसी डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी का जन्म किस स्थान पे हुआ था या फिर किस प्रदेश में हुआ था, तो इससे बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, तो ध्यान में रखिएगा इनका जो जन्म है वो मध्य प्रदेश में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अलका पहले किसके दरबार में, ठीक है, नर्तकी थी? ओके, तो ऑप्शन मिल जाएंगे अकबर के, चाणक्य के, नंद के, उपरोक्त में से सभी। तो अलका पहले, देखिए ये अलका कौन है मैं आपको बता दूं कि जो श्री डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी की जो कृतियां हैं या फिर जो इन्होंने रचना रची हैं उनमें से एक जो लेसन है या फिर आप कह सकते हैं जो पाठ है इनके एक कृति है, उसमें से कई शीर्षक होते हैं, उसमें कहानी बनाते हैं फिर नाटक बनाते हैं, तो सभी के अलग-अलग उपाधि और नाम दिए जाते हैं। तो उसमें से एक क्वेश्चन बनता है, यानी कि एक अलका जी भी हैं उसमें। लिखा है कि अलका पहले किसके दरबार में नर्तकी थी, तो ऑप्शन मिल जाएंगे अकबर, चाणक्य, नंद के, उपरोक्त में से सभी।
और अलका, जैसे कि बहुत सारे छात्र कहते हैं कि ए, हो सकता है कि ये अलका जी जो हैं, ठीक है, इसी लेसन से संबंधित कोई इनका नाम दिया गया हो, ओके, इनका नाम दिया गया हो उसमें, तो उसमें से क्वेश्चन उठा हो, तो ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो अलका पहले किसके दरबार में नर्तकी थी, वो ऑप्शन आपको मिल ही गए, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नंद के, ठीक है, सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विभूत एकांकी के एकांकीकार कौन है? विभूति, ठीक है, रामकुमार वर्मा जी, अज्ञेय जी, प्रसाद जी, जैनेन्द्र जी, ठीक है। तो इन ऑप्शन जो दिए गए हैं, जो भी लेखक के नाम दिए गए हैं, इनमें जो विभूति एकांकी है, ठीक है, उसके एकांकीकार जो है वो श्री राम कुमार वर्मा जी है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ए नंबर। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन से कौन सा है। लिखा है कि राम कुमार वर्मा का जन्म कब हुआ था। अभी आपने ऊपर क्वेश्चन पढ़ा था कि राम कुमार वर्मा जी का जन्म कहाँ पर हुआ था। आप कह रहे हैं कि राम कुमार वर्मा जी का जन्म कब हुआ था। ऑप्शन मिल जा रहे हैं 1917, 1910, 1905, 1912। तो डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी का जो जन्म हुआ था वो सन 1905 ईस्वी में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। इस पे क्वेश्चन हम सिलेक्ट करेंगे ये नंबर। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा, आपके एग्जाम में आ सकता है, बहुत ही चांसेस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा कि आपके पाठ्यक्रम में डॉक्टर राम कुमार वर्मा का कौन सा एकांकी संकलित है, यानी कि जो BA 1st year में, वो BA 1st year में राम कुमार वर्मा जी का कौन सा पाठ या फिर कौन सा पाठ्यक्रम या इनकी कौन सी कृति, ठीक है, कृति के बारे में बताया गया है या फिर उसके बारे में उल्लेख किया गया है। बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो एकांकी कौन से एकांकी संकलित है, ऑप्शन मिल गए हैं पृथ्वी, सप्तकिरण, कौमुदी महोत्सव, इनमें से कोई नहीं। तो यानी BA 1st year में या फिर आप कह सकते हैं आपके पाठ्यक्रम में डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी का जो एकांकी संकलित है उसका नाम है कौमुदी महोत्सव, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी सेलेक्ट करेंगे, याद रखिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राम कुमार वर्मा की माता का क्या नाम था? रामकुमारी, राजरानी देवी, ठीक है, सितमंती देवी, तारा। तो इन ऑप्शनों में से राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी की जो माता थी उनका जो नाम था वो था राजरानी, इसलिए क्वेश्चन का राजरानी देवी बी नंबर पे हम क्लिक कर देंगे। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विष कन्या कौन थी? राजनर्तकी अलका, मदिरा वाली, चाय वाली, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इन क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ग्यारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा राजनर्तकी अलका। विष कन्या राजनर्तकी अलका ही थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर कि दीपदान एकांकी किसकी है? गुलाब राय की, रामकुमार वर्मा की, अश्क की, शिवपूजन की। तो दीपदान बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दीपदान से संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, मैंने कई सालों में देखा भी है। तो ध्यान दीपदान को याद रखिएगा कि ये कृति किसकी है या फिर किस सन में उद्धृत या किस सन में संकलित की गई है, ये क्वेश्चन जरूर ध्यान में रखिएगा दीपदान से संबंधित। तो दीपदान जो एकांकी है वो श्री डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी की है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर बी पे हम क्लिक कर देंगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। लिखा कि चंद्रगुप्त किस वंश का था? जैन का, कुषाण का, मौर्य का, शाक्य का। तो जो चंद्रगुप्त थे, ठीक है, वो मौर्य वंश के थे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, सी पे क्लिक करेंगे। ठीक, तेरह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि चाणक्य किस जात के थे? वैश्य, शूद्र, ब्राह्मण, क्षत्रिय। तो चाणक्य जो थे, ओके, जो चाणक्य थे वो ब्राह्मण जात के थे, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। याद रखिएगा, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा भी जा सकता है। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा कि दीपदान एकांकी का प्रकाशन कब हुआ? मैंने अभी ऊपर आप लोगों को क्वेश्चन मिला था तो मैंने बताया था, वहाँ पर क्वेश्चन ये था कि जो दीपदान है वो किसकी एकांकी है या इसके एकांकीकार कौन है। तो वहाँ पर मैंने क्वेश्चन भी ऊपर बताया भी था कि ये क्वेश्चन आ सकता है और इसमें ये पूछा भी जा सकता है कि किस सन में संकलित की गई या किस सन में प्रकाशन हुआ, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं। देखिए वहाँ पर क्वेश्चन आ भी गए, आप लोग देख पा रहे होंगे। तो दीपदान कब रचना हुई और कौन रचनाकार है इसके, ये ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन मिल गए हैं 1940, 1950, 1954, 1962। तो दीपदान जो एकांकी है, ठीक है, दीपदान, उसका प्रकाशन, ठीक है, उसका प्रकाशन सन उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे वो करेंगे सी नंबर, ठीक है। दीपदान एक एकांकी वो राम कुमार वर्मा जी की है, जो कि सन उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में इसको प्रकाशित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऋतुराज एकांकी किसकी कृति है? गुलाब राय की, महावीर प्रसाद की, निराला जी की, रामकुमार वर्मा जी की। तो ऋतुराज एकांकी, ठीक है, वो रामकुमार वर्मा जी की कृति है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे डी नंबर, ध्यान में रखिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा कि ऋतुराज एकांकी का प्रकाशन कब हुआ था? सन उन्नीस सौ बावन में, सन 1950 में, सन 1970 में, सन 1945 में। तो जो ऋतुजा ऋतुराज एकांकी है उसका जो प्रकाशन है, ठीक है, सन उन्नीस सौ बावन में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे ए नंबर, ध्यान में रखिएगा। उन्नीस सौ बावन में ऋतुराज एकांकी का प्रकाशन हुआ था, जो कि ऋतुराज एकांकी श्री रामकुमार वर्मा जी की है। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि ध्रुव तारिका किसकी कृति है? गिरधार, गिरधर दास की, प्रेमचंद की, भुवनेश्वर की, रामकुमार वर्मा की। मैं आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि जब आपके एग्जाम में क्वेश्चन यानी क्वेश्चन जो पेपर मिलेगा एग्जाम में, तो उसमें राम कुमार जी से और बहुत सारे कवि और लेखक से संबंधित जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसमें सारे मिक्स क्वेश्चन होंगे, तो आपको वहाँ पर कन्फ्यूजन होगी। यहाँ पर तो मैं इंडिविजुअली बात कर रहा हूँ श्री राम कुमार वर्मा जी के बारे में, लेकिन वहाँ पर मिक्स क्वेश्चन होंगे तो आपको कन्फ्यूजन होगी कि आखिर अगर ध्यान से नहीं समझेंगे तो कन्फ्यूजन होगी। जहाँ पर ऑप्शन आपको मिलेंगे, जैसे इस तरह ऑप्शन मिल जाएंगे, तो ध्यान आपको बहुत सारे क्योंकि लेखक रहेंगे तो आप उसमें से क्या सिलेक्ट करेंगे, जब तक आप ध्यान से क्वेश्चन और मन में रट नहीं लेंगे, ध्यान में बैठा नहीं लेंगे, तब तक आप कंफ्यूज हो जाएंगे। ये ध्यान में ज़रूर रखिएगा। राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा Ram Kumar Verma. Okay, next question की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि ध्रुव तारिका एकांकी का प्रकाशन कब हुआ था? आपको ऑप्शन मिली गए उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ चौवालीस। तो ध्रुव तारिका एकांकी का प्रकाशन है वो सन 1950 में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सी नंबर। याद रखिएगा ध्रुव तारिका श्री रामकुमार वर्मा की कृति है जो कि 1950 में प्रकाशित हुई थी या प्रकाशित हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस पुराण में रामकथा का कुछ अंश है? वायु पुराण में, भग, भागवत पुराण में, ठीक है, विश्व विष्णु पुराण में, इनमें से सभी। तो ये क्वेश्चन कुछ ठीक है मिक्स क्वेश्चन है, तो ध्यान में रखिएगा, आपकी जानकारी के लिए हम बता देते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा निम्न में से, ठीक है, रामकथा का जो कुछ अंश है वो इन सभी में है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, इनमें से सभी। हालांकि ये क्वेश्चन रामकुमार वर्मा जी के लेखक जो हैं उनके कृति या उनसे रचना से संबंधित नहीं, ये मिक्स्ड क्वेश्चन है, फिलहाल आ गया था तो मैंने आपको आंसर भी बता दिया, ये ध्यान में रखिएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने लगभग लगभग ट्वेंटी क्वेश्चन इंक्लूड किए थे जो कि राम कुमार से संबंधित लगभग थे। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और किस सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए और कौन से सब्जेक्ट का चाहिए ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करिएगा। कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव बेशक पूछे। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।